नमस्कार दोस्तों मैं सुनीता सिंग स्वागत करती हूँ आपका टीसरलिस्ती यूटूब चनल की एक और नए वीडियो में आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे गोतम बुद्ध के एक अनसुने रहसे के बारे में गोतम बुद्ध ने ऐसा क्या किया उस नीची ज दोस्तों आपके सबी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे वीडियो को आन तक जरूर देखिए तभी आपको समझ आएगा उमीद है और वीडियो की तरह आपको ये वीडियो भी पसंद जरूर आएगा एक बार बुद अपने भिख्षू के साथ भिख्षा टन के लिए किसी गाउं की तरफ जा रहे थे तभी अचानक बुद के पैरों में काटा लग गया काटा इतना तीक्षन था कि चुपते ही रक्त की धार निकलने लगी बुद के बिख्षू ने रक्त को रोकने के लिए एक कपड़ा फाड़ कर बुद के पैर पर बान दिया इस घटना को कुछ लोग देख रहे थे जो कि बुद से इरश्या करते थे उन्होंने बुद से कहा कि हम तो तुम्हें परम ज्यानी समझते थे लेकिन दर्द को तुम भी सहन नहीं कर सकते हो तुम पाखंडी हो और ये हमने सिध कर दिया है ये काटे हमने ही बिख्षाए हैं इस गाउ में तुम्हारा स्वागत नहीं तिरसकार होगा इस गाउ में तुमको कोई विख्षन नहीं मिलेगी बुद्ध ने उन लोगों से अनुरोध गिया कि किर्प्या करके मुझे इस गाउं से बिख्षल लेने दो बुद्ध के इर्शालों ने बुद्ध का उपहास बनाते हुए कहा कि अगर तुम्हें बिख्षाटन के लिए इस गाउं में आना है बुद्ध मुस्कुराते हुए काटों पर चलने लगे बुद्ध के साहस को देखकर गाउवाले चकित रह गए कुछ लोगों की आँखे फटी की फटी रह गई गाउवाले सोचने लगे कि बुद्ध भिक्षा के लिए दूसरे गाउव भी जा सकते थे तो फिर काटों पर चलकर क्या साबित करना चाहते हैं गाउवाले बुद्ध के संदेश को इतनी जल्दी नहीं समझ पाए यहाँ पर बात भिक्षा की नहीं बलकि जीवन को बदलने की थी गाउवालों की भीड में एक सुमित नाम का यूवक था जो बुद्ध पर हो रहे अत्याचार को देख कर दरवित हो गया सुमित दोड़कर गया और बुद्ध के पैरों के सामने से काटों को हटाने लगा बुद्ध के इरशालू सुमित को रोकने लगे और गाउव से दाना पानी ना देने की धमकी देने लगे सुमित ने किसी की ना सुनी और कांटों को हटाते हुए बोला, हे भगवान आप इन मुठी बर लोगों के लिए अपने आपको कष्ट मत दीजिये, आप गाउं में प्रवेश कीजिये, बहुत सारे लोग आपको बिक्षा देने के लिए आतुर हैं, बुद्ध ने सुमित को अपने पास बुलाया और आशिर्वात देने लगे, सुमित पीछे हट गया, हे भगवान आप मुझे छूकर अपने आपको अपवित्र और दूशित ना करें, मातमा बुद्ध ने कहा, तुम अपने आपको दूशित क्यों कहते हो, छूने से कभी कोई भी दूशित नहीं ह होता, मनुश्य तो लोब, लालच, घ्णा, इर्शा से दूशित होता है, तुम्हारे अंदर तो प्रेम भरा है, तुम दूसरों का सुक चाहते हो, तुम तो पवित्र हो, बुद्ध के बोल सुनकर कुछ लोग बोले, तुम तो अपने आपको बड़े ज्यानी कहते हो, तु तो मेरे लिए दुख का कोई विशय नहीं है, कुछ लोग बुद्ध पर बरस पड़े, परंतु यह तो धर्म शास्त्र है, फिर यह पाखंड कैसे हुआ, बुद्ध कहते हैं, हमारी उत्पत्ति इस स्रिष्टी में हुई है, नदियों का पानी सभी की समान रूप से प्यास बुझाता है, खुले जंगलों की हवा भी भेदभाव नहीं करती, खुला आसमान हमारे पिता के समान हमारी परवरिश करता है, स्रिष्टी करताने भी कोई भेदभाव नहीं किया, फिर हम इनसान कोन होते हैं भेदभाव करने वाले, मानव मानव में भेद करके अपने संब अगर सुमित तुम चाहते हो तो तुम मेरा बिख्शू बन सकते हो। बुद्ध के आमंतरन पर सुमित पहला नीच जाती का बहुत बिख्शू बनता है। इस पूरे विबरन में केवल सुमित का जीवन बदला। शेष सभी लोगों का जीवन रुपानत्रित हुआ। पाल पाल पुपला में अता करा माया पुझा है अजह रहे जा हाई रहूर कॉछ करना ऐसे पुछ करेंग।